gonda से अगवा किए गए मेडिकल के छात्र को नोएडा Stf और gonda पुलिस ने सकुशल बरामद कर लिया है। छात्र को अगवा करने वाले बदमाशों के साथ हुई मुठभेड़ के बाद Stf ने तीन बदमाशों को गिरफ्तार किया है। हालांकि इस गैंग में शामिल एक महिला डॉक्टर अभी फरार है। आपको बता दें कि छात्र gaurav halder gonda के एक कॉलेज से अचानक लापता हो गया था और अपहरणकर्ताओं ने गौरव के पिता से सत्तर लाख रुपए की फिरौती मांगी थी। जब पीड़ित परिवार ने मामले की जानकारी पुलिस को दी तो हड़कंप मच गया। यूपी Stf ने मामले की जांच शुरू की और किडनैपर्स के चंगुल से गौरव को सकुशल छुड़वा लिया। इतना ही नहीं, Stf की टीम ने दिल्ली के डॉक्टर समेत तीन अपहरणकर्ताओं को गिरफ्तार किया। जांच में सामने आया कि दिल्ली के डॉक्टर अभिषेक सिंह ने अपने परिचित महिला डॉक्टर के साथ मिलकर अपहरण की साजिश रची थी। बीएएमएस छात्र gaurav halder को महिला ने हनी ट्रैप में फंसाकर मिलने को बुलाया था और फिर उसे नशे का इंजेक्शन देकर gonda से दिल्ली ले आए।
gonda में थाना कोतवाली नगर क्षेत्र में scpm आयुर्वेदिक कॉलेज का एक छात्र गौरव, जिसका अपहरण 18 जनवरी को हुआ था। इस अपहरण की घटना का सफल अनावरण यूपी Stf और gonda पुलिस की टीम ने किया है। इसमें यहाँ पर Noida में तीन अपराधी अरेस्ट किए गए हैं तथा जनपद संत कबीर नगर में दो इनके साथी अरेस्ट किए गए हैं। इस घटना को अंजाम डॉक्टर गौरव डॉक्टर अभिषेक नाम के एक अपराधी ने दिया, जो कि gonda का रहने वाला है, परंतु दिल्ली में एक हॉस्पिटल में काम कर रहा था। उसने अपने साथ रोहित नाम के एक व्यक्ति, जो अपहृत के जगह का ही है और डॉक्टर अभिषेक का साथी है, उसके साथ मिलके पूरी तरह प्लान किया और इस इस प्लान में दिल्ली के नीतीश और डॉक्टर प्रीति को इसमें शामिल किया। साथ ही साथ मोहित नाम का एक व्यक्ति जो कपड़े के दुकान में काम करता था, वो इस प्लान में शामिल हुआ और डॉक्टर प्रीति के माध्यम से इन्होंने बात कराई गौरव से और उसके बाद ये पूरा ग्रुप gonda जाता है और वहाँ से किडनैप करके इसको दिल्ली लाके डॉक्टर अभिषेक के फ्लैट में रखा। लास्ट नाइट Stf और gonda पुलिस के जॉइंट ऑपरेशन में थाना नॉलेज पार्क क्षेत्र में तीन अभियुक्तों की गिरफ्तारी हुई, जिनके नाम डॉक्टर अभिषेक, दूसरा जो उसका साथी था नीतीश और मोहित, इनको गिरफ्तार किया गया और उसी स्विफ्ट डिज़ायर गाड़ी से जो अपहृत गौरव है उसको सकुशल बरामद किया गया है।
इनके दो अन्य साथी जिन्होंने पहला एक्सटॉर्शन कॉल भी किया था संत कबीर नगर से, जिनके नाम रोहित और सतीश हैं, उनको वहां गिरफ्तार किया गया है और साथ ही साथ उनसे मोबाइल फ़ोन जो इस घटना में प्रयुक्त किया गया था उसको रिकवर किया गया। इस तरह Stf और gonda पुलिस के जॉइंट ऑपरेशन में एक अत्यंत ही सनसनीखेज मामले का खुलासा हुआ, अपहृत की सकुशल बरामदगी और इसमें घटना में शामिल अभियुक्तों की गिरफ्तारी की गई है। एक अभियुक्त डॉक्टर प्रीति अभी फरार चल रही है, जल्दी हम उसको भी गिरफ्तार कर लेंगे।
छात्र की सकुशल बरामदगी के बाद परिजन और पुलिस ने राहत की सांस ली है। फिलहाल पुलिस गिरफ्तार आरोपियों से पूछताछ कर उनके अन्य साथियों की तलाश में जुट गई है। Punjab Kesari टीवी के लिए नोएडा से गौरव गौर की रिपोर्ट।